Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल india buddy में। स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में बहुत ज़्यादा चीज़ डिस्कस करेंगे। पहले हम डिस्कस करेंगे Board exam के बारे में, फिर हम डिस्कस करेंगे MHT CET के, एंड फिर हम डिस्कस करेंगे नीट के एप्लीकेशन फॉर्म्स कब आएंगे। तो मतलब हम MHT CET का पूरा एप्लीकेशन के बारे में बात करेंगे, नीट के बारे में बात करेंगे एंड Board exam के बारे में बात करेंगे। इसलिए ये वीडियो जो अगर आप देखेंगे तो पूरा डिटेल में मैं लेके आऊँ। लेकिन उसके पहले एक बहुत अच्छी न्यूज़ आई है, खासकर, अ, स्टूडेंट्स के लिए जो Board exam देने वाले थे। तो पहले हम वो वीडियो देख लेते हैं न्यूज़ का और फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो चलिए अब हम वो क्लिप देखते हैं।
राज्यात तीन आठवड्यांसाठी संपूर्ण lockdown लागू करण्यासंदर्भात चर्चा. आज मुख्यमंत्र्यांनी बोलावली सर्वपक्षीय नेत्यांची बैठक. महाराष्ट्राची धाकधूक वाढली. विद्यार्थ्यांचं आरोग्य महत्त्वाचं. दहावी बारावीच्या परीक्षांसंदर्भात शिक्षण मंत्र्यांचं मोठं वक्तव्य. तर एमपीएससीची परीक्षा पुढे ढकलल्यानंतर बोर्डाच्या परीक्षांच्या निर्णयाकडे लक्ष.
होप स्टूडेंट आपको ये वीडियो क्लिप समझी होगी। जिन स्टूडेंट्स को अभी तक ये चीज़ें नहीं समझी, क्योंकि नीट के लिए भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो आउट ऑफ महाराष्ट्र भी देखते हैं, तो मैं उनको बता दूं कि महाराष्ट्र में lockdown लग सकता है। इसके ऊपर आज बेसिकली चीफ मिनिस्टर एंड बाकी जो भी, अ, लीडर्स हैं उनके ऊपर डिस्कशन होने वाला है, वो डिस्कशन करेंगे। एंड दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कल एमपीएससी के एग्जाम्स को जो डिले किया, बेसिकली postpone किया था, सो उसके बाद अब सबकी नज़र जो है वो टेंथ एंड ट्वेल्थ के ऊपर और बहुत पॉजिटिव अपडेट आने वाला है। सो, अब हम पहले स्टार्ट करते हैं Board exam से, फिर उसके बाद तो अगर आप देखेंगे एनडीटीवी ने अभी अभी अगर आप देख रहे हो नौ बज के पाँच मिनट हो रहा है एंड उन्होंने, अ, एट फिफ्टी सेवन मतलब पाँच मिनट पहले, करीबन आठ मिनट पहले उन्होंने डाला है कि decision on Maharashtra class tenth twelfth board exam soon, Varsha Gaikwad madam ने ऐसा बोला है। एंड ये चीज़ तो आपको पता ही है कि ये डिसीजन बहुत जल्दी हो। अ, स्टूडेंट्स, मैं एक चीज़ आपको बोलना चाहता हूँ, आप लोग बोलोगे कि सर कोई डिसीजन आ रहा नहीं है तो आप लोगों को कैसे मालूम पड़ रहा है कि डिसीजन होगा। मैं एक चीज़ बताऊं कि जब कभी भी जैसे आप अगर एग्जाम, एग्जाम लिखने को जाते हो तो उसके पहले आप पढ़ना चालू करते हो। जैसे आप देखोगे ना कि चीज़ें बहुत फास्ट होने लगती है, तो वहां पे एक चीज़ समझ में आता है कि डिसीजन बहुत जल्दी आने वाला है। तो सिमिलरली अगर आप देखोगे कि पहले पिछले एक हफ्ते में आपको शायद हार्डली बीच-बीच में कोई अपडेट्स आते थे, अ, टेंथ और ट्वेल्थ से रिलेटेड, एंड जो भी अपडेट है वो मैंने आपको बताया। लेकिन अगर आप अब देखोगे कल का दिन अगर आप देखोगे तो बहुत एक एक घंटे में एक एक नए नए अपडेट्स आ रहे थे। मतलब पहले, अ, आप सुबह से ही देखोगे तो वहां से पहले स्टार्ट हुआ, एक मिनिस्टर ने बोला कि भाई इसको postpone करो, फिर दूसरा आदित्य ठाकरे जी का आया, फिर तीसरा वर्षा गायकवाड़ मैडम का भी ट्वीट आया, फिर चौथा बीजेपी का रात को आया, फिर कुछ नए तरीके ढूंढने। मतलब आपको क्या लग रहा है यहाँ पे एक सिंपल सिनेरियो है कि अब वो चीजें फास्ट हुई है तो मतलब आपको डिसीजन मिल सकता है। अब डिसीजन कब मिलेगा, कुछ लोग पूछे कि सर फाइनल डिसीजन कब आएगा, तो मैं उनको एक चीज़ बताऊं, शायद आज शाम तक आपको फाइनल डिसीजन आ जाना चाहिए, नहीं तो फिर संडे आ जाएगा तो वहां पे डिसीजन नहीं आएगा, फिर आपको मंडे या ट्यूसडे, मतलब, अ, जो अगर आप देखोगे तो पाँच दिन के अंदर आपको मिल जाना चाहिए। मैं जानता हूँ स्टूडेंट्स आप बोलोगे सर पाँच दिन बहुत बड़ा होता है, but I think Gudi Padwa जो थर्टीन्थ है जो महाराष्ट्र में सेलिब्रेट किया जाता है उसके पहले ही बेसिकली ये सभी चीज़ के डिसीजन आ जाने चाहिए। लेकिन अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, मैं वर्षा मैडम से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ अगर आप इन चीज़ों को एक्सटेंड कर रहे हो, ठीक है आप डिसीजन लेने में थोड़ा टाइम करो, बट डिसीजन डेफिनेटली आप स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू को सोच के ही लेना कि ऐसा ना हो जाए कि स्टूडेंट्स उसको खींच रहे हैं, हर कोई बात कर रहा है, बोल रहा है कि भाई हमें ये चाहिए इस तरीके से इस तरीके से, लेकिन लास्ट डिसीजन बेसिकली स्टूडेंट के फेवर में ना आए। सिर्फ वो बेसिकली ऐसा ना हो जाए कि हर किसी ने सपोर्ट किया लेकिन किसी एक आदमी की वजह से पूरा चीज़ खराब हो गया, तो ऐसा ना करना प्लीज़, मेरा बस ये एक रिक्वेस्ट है। और बाकी जो भी सिनेरियोस है वो तो मैं आपको बताते रहता हूँ। अब दूसरी बात करते हैं स्टूडेंट्स, हम MHT CET के लिए बहुत लोग बोल रहे हैं कि सर lockdown लग जाएगा या पेपर पोस्टपोन हो जाएगा, तो MHT CET का क्या होगा? स्टूडेंट्स MHT CET का एग्जैक्ट डेट अभी तक नहीं आया, लेकिन अब मैं जो बोल रहा हूँ कि आपके जो MHT CET के रजिस्ट्रेशन रहेंगे वो करीबन आपके मई में स्टार्ट होंगे। ये स्टूडेंट मैं सही बोल रहा हूँ, पहले मैं अप्रैल बोल रहा था लेकिन अब मैं उसको बोल रहा हूँ मई में होंगे, क्योंकि पूरा सिनेरियो देख के जो सोर्सेज से मालूम पड़ रहा है वो आपके रजिस्ट्रेशन ही मई में होंगे। एंड जो आपका पेपर होगा MHT CET का वो करीबन आपको जैसे अगर आप टाइम्स ऑफ इंडिया में देखोगे तो उन्होंने लिख दिया था कि नवंबर एंड दिसंबर, बट वहां पे मुझे लग रहा था कि उनकी साइट थोड़ी सी हैक है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपके जो MHT CET के एग्जाम रहेंगे वो लगभग नीट के आसपास ही आएंगे, कि जुलाई के आसपास ही आने वाले हैं। इस चीज पे भी बहुत ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। लेकिन MHT CET का डेट अभी तक फिक्स नहीं है, इसलिए मैं मेरे हिसाब से जुलाई लग रहा है। बट इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपके रजिस्ट्रेशन जो होंगे वो मई के सेकेंड या थर्ड वीक से स्टार्ट होंगे। स्टूडेंट मैं जानता हूँ बहुत डिले, लेकिन सेकेंड या थर्ड वीक से। लेकिन अगर सीईटी सेल बहुत प्रोग्रेसिव काम करता है तो एक चांसेस ऐसे भी है कि आपको स्टार्ट ऑफ मई में भी मिल जाए। बट अप्रैल, अभी कुछ लोग कहेंगे सर बीस दिन बचा है अप्रैल का, तो हम क्या इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं बीस दिन? चांसेस बहुत कम है स्टूडेंट्स की बीस दिन के अंदर ही आपको MHT CET का आ गया, well and good, but it is very high chances, ninety nine percent chances है आपके कि मई में आने वाला है। अब हम बात करेंगे जो नीट वाले स्टूडेंट्स हैं। नीट वाले स्टूडेंट्स भी बोल रहे हैं कि सर अगर सीईटी जुलाई तक चला गया तो जो पीसीबी वाले उनको नीट में दोनों में टाइम बहुत कम मिलेगा। ये स्टूडेंट हम समझते हैं उस चीज़ को, लेकिन यहाँ पे आपको एक बात समझनी होगी कि नीट जो होगा वो सेंट्रल लेवल का पेपर होता है एंड जो सीईटी होगा वो स्टेट लेवल का। तो कभी भी स्टेट का डिसीजन सेंटर से रिलेटेड नहीं किया जाता। हाँ, आपको जेई और नीट साथ में नहीं रखा जाएगा, वो चीज़ होता है क्योंकि दो सेंटर दो स्टेट साथ में नहीं करते, लेकिन एक सेंटर एक स्टेट हो सकता है। सो ये चीज़ आपको जो खासकर नीट वाले जो मेडिकल लाइन के जाने वाले उनके लिए एक ये प्रॉब्लम हो सकती है। एंड उनके लिए भी मैं एक चीज़ बोल रहा हूँ कि अगर आप बोलोगे कि सर रजिस्ट्रेशन कब होगा, तो नीट का रजिस्ट्रेशन अप्रैल के लास्ट वीक या मई के फर्स्ट वीक में आने वाला है। तो ये भी एक चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ स्टूडेंट्स, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एंड I hope आज जो Board exam वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर यही है कि बेसिकली कि अगर देखा जाए तो उनको आज अपडेट या बेसिकली मंडे तक अपडेट मिल जाएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कुछ लोग सोचते हैं कि lockdown लग रहा है तो जे डबल ई वाले लोगों का क्या होगा lockdown में उनको। देखिए जे डबल ई का पेपर मुझे लग रहा है कि lockdown में भी करवा दिया जाएगा, क्योंकि अब वो बहुत लास्ट स्टेज पे आ गया and J double E all over India होता है, तो उससे महाराष्ट्र में केसेस बढ़ने के कारण सिर्फ महाराष्ट्र के बेसिकली के कारण postpone नहीं किया जाएगा। तो आपको ऐसा चांसेस है कि बहुत ज़्यादा सेफ्टी रूल्स फॉलो करके जे डबल ई का पेपर हो जाएगा। सो, यही एक अपडेट थी स्टूडेंट आज सुबह की, तो मैं आपको पूरा ये सारा अपडेट्स बता दिया हूँ। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद, जय महाराष्ट्र।